हेल्दी खाना किसे नहीं पसंद और वो भी पालक आज मैंने घर पर बनाए पालक की चार्ट जिसको आप गुलगप्पी की शॉप पर ज़रू खाते होगे क्योंकि ये चार्ट सबकी फेवरिट होती है आज मैंने ये फर्स टम ट्राई करी वो भी घर पर जिसके लिए मुझे इन सभी समानों की जरुरत पड़ी सबसे पहले तो मैंने दो लीफ ले लिये थे जैसे कि आप देख रहे हो इसमें मैंने पटाटो को डाल दिया था पटाटो ये वही वाला जो हम आलो के पराटे में यूज करते है यूज किया था और मैं पहले ट्राई कर रही थी कम-कम इ अगर आप फर्स टाइम कर नो चाहिए वो कुछ भी क्यों ना हो तो आपको हमेशा कम में यूज करना चाहिए क्योंकि जादा वेस्ट होने के बहुत चांसे रहते हैं दूसरी तफ ने पकोडे के लिए बेसन को रेडी कर लिया था बेसन के साथ में डाल था नमक, मिर्ची, अच्छी हल्दी और डाला था मैंने एजवाइन एजवाइन डालना बहुत अच्छा है अधरवाइस आपके पेट में हो सकती है गैस एजवाइन के बहुत सारे फाइदे हैं तो आप एजवाइन हमेशा यूज करना चाहिए आप कुछ भी करो इसको आपको ना अच्छे से टाब टाब करना यह अदरवाइस यह फट सकता है मैंने अच्छे से इसकी फिलिंग नहीं करे ती जिस वज़े से जिल इस फट गया था लेकिन आप ऐसा बेशा बिल्कूल मत करना करना और टेल बहुत जादा गर्म होगया था जिस वज़े से मेरा हाद जल गया था हलका सा उसके बाद मैंने इसको अच्छे से fry कर लिया था और देखो कितना क्रिस्पी और कितना अच्छा लग रहा है यह देखने में बहुत सुंदर लग रहा था यह और तलके बिल्कुल हो चुका था रेड़ी और क्रिस्पी अब बारी थी इसमें मसाले आट करने की मसाले मतलब ज सब्सक्राइब को खाना पसंद होता है यहां पर मैंने बनाया था है एज यूज्वल मैंने खुड टेस्ट के बाद अपनी टीम को टेस्ट करवाया बिकॉस इतनी महनत करती है तो यार मैं जो अपने प्यारे हाथों से खाना बना रही हूं I want की वह लोग भी टेस्ट करें तो सबने टेस्ट किया मिल जुलकर और सबको बहुत अच्छा लगा देखो रोही तो पागल हो गया था कहता है मैं जब नेक्स नहीं बनाओ कि तो जादा बनाना फिर मेरे भाई ने टेस्ट किया वो तो बच्पन से दिवान आया क्यों मैं इसको बच्पन से बनाती हारी बच्पन से क्या क्या करते थे वैल यह मैंने फर्स्ट इंट राई किया था जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया उसके बाद पुनीत ने भी जम कर खाया फिर उसने वाश्रूम में टाइम लगाया वैल सबको काफी पसंद आया आप घर बनाना और मुझे कॉमें से बत कर दो